नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस समय बसपा के संस्थापक सदस्य कांशी राम जी के साथी सहयोगी रहे RK चौधरी साहब का इंटरव्यू तेजी से वायरल हो रहा है। bsp के हार के कारणों की समीक्षा पर इन्होंने बहुत बड़ा बयान दिया है। तो दोस्तों, आज जो बयान है RK चौधरी साहब का, उस पर हम चर्चा करेंगे और जानेंगे RK चौधरी साहब कितना सही हैं, कितना गलत हैं, आखिर इनके बयानों को मीडिया इतनी तरजीह तवज्जो क्यों दे रहा है। दोस्तों, आज हम इस पर विस्तार से बातचीत करेंगे। दोस्तों, आप सभी से निवेदन है कि आप लोग वीडियो पूरा देखा करिए, बिना पूरा वीडियो देखे आप लोग जल्दबाजी में कमेंट जो करते हैं वो अच्छी बात नहीं है। कई लोग ऐसा है तुरंत सुनेंगे एक लाइन, कमेंट कर देंगे, तो थोड़ा धैर्य रखिए, आराम से ये वीडियो देखिए। दोस्तों, क्या कहा जा रहा है सुनना सीखिए। जब आप सुनेंगे तब आप बोलना सीखेंगे, लिखना सीखेंगे। तो RK चौधरी जो बसपा सरकार में कई बार मंत्री रहे, bsp के संस्थापक सदस्य हैं, जो उत्तर प्रदेश में दलित चेहरे के रूप में पहचान रखते हैं, तो जानना जरूरी हो जाता है कि आखिर RK चौधरी साहब का विचार क्या है बसपा के बारे में, बसपा के हार के कारणों के पीछे ये क्या सोचते हैं, इनकी क्या राय है। दोस्तों, आज हम इस पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, आप में से कई सारे लोग RK चौधरी का नाम शायद नहीं जानते होंगे, तो चलिए मैं RK चौधरी साहब से पहले आपका परिचय कराता हूं कि RK चौधरी साहब हैं कौन। दोस्तों, आपको बता दूं कि मान्यवर जी ने कई सारे संगठन बनाए थे, बाम से डी एस फोर, उसके बहुत बाद में उन्होंने bsp की स्थापना की थी। तो जो RK चौधरी साहब हैं वो बी एस फोर संगठन के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। इनके माध्यम से उन्होंने डाइवर्सिटी मिशन नाम से एक आंदोलन शुरू किया था। इसका मकसद जनसंख्या के आधार पर जाति समूहों की भागीदारी प्राप्त करना है। दोस्तों, RK चौधरी साहब जो हैं बसपा के संस्थापक सदस्यों में से एक हैं और कांशी राम जी के करीबी माने जाते हैं। और अभी ये चर्चा में इसलिए आए क्योंकि इन्होंने लखनऊ के बगल में एक लोकसभा सीट है मोहनलालगंज, वहां से इन्होंने जीत हासिल की है। बीजेपी के उम्मीदवार को सत्तर हजार वोटों से हरा दिया है, इसलिए भी ये सुर्खियों में छाए हुए हैं। RK चौधरी इससे पहले भी मोहनलालगंज से तीन बार लोकसभा का चुनाव लड़ चुके हैं। दो हज़ार उन्नीस में उन्होंने बसपा छोड़ दी थी, कुछ समय कांग्रेस में रहे, उसके बाद फिर से उन्होंने समाजवादी पार्टी का दामन थाम लिया। समाजवादी पार्टी ने उन्हें इस बार मोहनलालगंज से टिकट दिया था। पार्टी की उम्मीदों पर वो खड़े उतरे और उन्होंने इस सीट पर जीत का परचम लहराया। बीजेपी के बड़े नेता कौशल किशोर को हरा दिया है। इसलिए RK चौधरी का जो कद है यूपी और देश की राजनीति में काफ़ी बढ़ गया है। और जब कोई सांसद बन जाए, उसका कद बढ़ जाए, जब वो बात करता है तो लोग उसके बारे में बात करते हैं। नहीं तो RK चौधरी का जिक्र करना दोस्तों यहाँ कोई ज़रूरी नहीं था, लेकिन जिस तरीके से वो इस समय चर्चा में छाए हुए हैं, जिस तरीके से वो मीडिया में सुर्खियां बटोर रहे हैं, इसलिए दोस्तों ज़रूरी हो जाता है इस पर बात करना। तो दोस्तों bsp के बारे में, मायावती जी के बारे में जो खास बातें RK चौधरी ने बोली हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूं। दोस्तों वैसे तो RK चौधरी ने बहुत सारी बातें bsp और मायावती जी के बोली हैं, लेकिन मैं कुछ खास बातें आपके सामने रखना चाहता हूं। उन्होंने कहा है कि उत्तर प्रदेश में दलित राजनीति नेतृत्व विहीन हो गई है। इसके बाद वो आगे कहते हैं कि बहन जी ने कांशीराम के मिशन को खत्म कर दिया है। समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव आंदोलन को एक दिन आगे बढ़ाएंगे। bsp का जो वोट था, जो हार्डकोर जो समर्थक थे मायावती जी के, वो सपा के साथ चले गए हैं और वो ये दावा कर रहे हैं RK चौधरी की 50% नहीं, करीब करीब 60% bsp का जो वोटर है वो अब समाजवादी पार्टी के साथ आ गया है। वो कह रहे हैं कि कांशीराम ने जो अलख जगाई थी उसे सपा पूरा करेगी। बहुत सारी बातें दोस्तों उन्होंने कही है, लेकिन कुछ जो बिंदुएं हैं वो हमने आपके सामने रखी हैं। अब यहाँ RK चौधरी जो कह रहे हैं कि यूपी में दलित राजनीति नेतृत्वविहीन हो गई है, क्या उन्हें मायावती जी अब प्रासंगिक नहीं लगती हैं? क्या वो चंद्रशेखर आज़ाद को नेता नहीं मानते? क्या ये लोग दलित नेता नहीं हैं? ये एक बड़ा सवाल है दोस्तों। और मायावती जी भले ही शून्य सीटें लाई, तो क्या वो दलितों का नेतृत्व नहीं कर रही हैं? क्या उन्हें दलित भूल गए? क्या वाकई मायावती जी से जो दलित है वो दूर हो रहा है? आखिर RK चौधरी बसपा के बारे में, मायावती जी के बारे में ऐसी बातें अचानक क्यों कर रहे हैं? देखिए दोस्तों, एक तो ये है कि उन्होंने पार्टी बदल ली है। अब पार्टी बदलने के साथ थोड़ा सा विचारधारा में भी परिवर्तन आता है। समाजवादी पार्टी और bsp में ज़मीन आसमान का अंतर है आइडियोलॉजी में। एक समाजवादी विचारधारा लेकर चल रही है और एक बहुजन विचारधारा है, एक अंबेडकरवादी विचारधारा है, एक समाजवादी विचारधारा है। तो ये दोनों डिफरेंस है विचारधारा में। तो जो RK चौधरी कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में दलित राजनीति नेतृत्वविहीन हो गई, दोस्तों इसे मैं सही नहीं मानता। अभी भी मायावती जी दलितों की सर्वमान्य नेता हैं। शायद RK चौधरी बहुत जल्दबाजी कर रहे हैं। चौदह के बाद बसपा शून्य हुई, उन्नीस में दस आ गए। तो ये अभी जो लोग जल्दबाजी कर रहे हैं, जो नतीजे पे पहुंच रहे हैं, वो दोस्तों मुझे लगता है कि गलत है। आगे वो कह रहे हैं कि बहन जी ने कांशीराम के मिशन को ख़त्म कर दिया।
बताइए, बहन जी जो दिन रात संघर्ष करती हैं, ये बात और है कि वो बाहर नहीं निकलती हैं, और इसी वजह से दोस्तों, इसी वजह से लोग उन्हें bsp की बी टीम कहते हैं। बताइए, जो एकलौता नेता है, जो एकलौता अपनी पार्टी को चला रहा है, मजबूती से पूरे संगठन को खड़ा किया हुआ है, देश को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हासिल है, उसे कहा जा रहा है कि कांशीराम जी के मिशन को ख़त्म कर दिया। ये कह रहे हैं कि कांशीराम के मिशन को ख़त्म कर दिया, और यहाँ तक कि कह रहे हैं कि सपा प्रमुख अखिलेश यादव आंदोलन को आगे बढ़ाएंगे। सपा ने पीडीए बनाया, पीडीए ही सब कुछ कर रहा है, जबकि सभी को पता है प्रमोशन में रिजर्वेशन बिल के साथ क्या हुआ था। और मायावती जी ने जो तमाम ज़िलों के नाम रखे थे, उन ज़िलों को किसने बदला था? मायावती जी ने जो पार्क बनाए थे, अंबेडकर साहब की मूर्ति लगवाई थी, उन सब मूर्तियों का क्या हुआ? तो अंबेडकर साहब को दिलों में रखना, उनके बारे में जुबान से बोलना, दोस्तों ये ज़मीन आसमान का अंतर है। आर के चौधरी यहाँ पर एक चुभने वाली बात ये कह रहे हैं कि कांशीराम ने जो अलग जगाई थी समाजवादी पार्टी उसे पूरा करेगी। दोस्तों इस बिंदु पर भी लोगों को आपत्ति है, और ख़ासतौर से बहुजन समाज जो बहुत ज़्यादा जागरूक है, आर के चौधरी की इन तमाम बातों से इत्तेफाक नहीं रखता है। ठीक है आप सांसद बन गए, ठीक है आप दलित नेता हैं, आपने कांशीराम जी के साथ काम किया, लेकिन मुझे लगता है दोस्तों कि आर के चौधरी साहब बहुत जल्दबाजी कर रहे हैं, बहुत जल्दबाजी कर रहे हैं। अभी कई सारे चुनाव हैं, कई सारे चुनाव में अभी बसपा को देखना पड़ेगा। देखिए बसपा को भी चिंतन करने की ज़रूरत है। मैं नहीं कह रहा हूं कि बसपा बहुत ऊपर चली गई है, बसपा के साथ बहुत सारी चुनौतियां हैं, प्रदर्शन में गिरावट आ रही है तो चिंता की बात है। तो आर के चौधरी साहब मुझे लगता है बायस होकर थोड़ी सी समीक्षा कर रहे हैं bsp के बारे में। ठीक है आपने कांशीराम जी के साथ काम किया तो इसका मतलब ये नहीं कि आप इस तरह से ओवर रेट अंडर रेट करेंगे मायावती जी को, bsp को। बहरहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आर के चौधरी ने जिस तरीके से bsp का आकलन करना शुरू किया, जिस तरीके से वो सोशल मीडिया में, मीडिया में छाए हुए हैं, आर के चौधरी की बातों से आप कितने सहमत हैं, अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।